नमस्कार दोस्तों आज एक ऐसा अध्भूत नदी के बारे में दिखाने जा रहा हूँ जो बड़ा है आज सिर्फ जनिक है देखे यहां पर यह नदी अस्टार्टिंग होता है यहां से यहां से यह रहा पथल पानी बस यहां से ही अस्टार्ट होता है उसके बाद देखे इस नदी में कितना मचली भारा पड़ा है नदी का स्टार्टिंग रहे है थोड़ा थोड़ा पूरा चटान का नदी है पहले देख लिजेए चारू तरफ से मिजरा है और यह रहा चटान और नदी जो अस्टार्टिंग हुआ है तो यहां से यहां पत्थल से पानी निकल रहा है पूरा देख लिजिए उसके बाद आई दिखाते हैं आप लोगो मचली का भरमार अब यहां से आद देखिए इसके बाद से यह हो गया अब यहां पर देखिए मचली पता ने दीख रहा है कि नहीं पूरा मचली भरा हुआ है सरगड के इसके बाद से आओ यह रूपने कि तो भीडिव भरहल दे नहीं यह रहा पानी धिरे धिरे बढ़ते जा रहा है इसके बाद से यहां देखिए इधर से आया थोड़ा थोड़ा और यह देखिए मचली का भरमार यह देखिए उसके बाद से मूर ने देखिए अपना दिमाग लगा दिया है पकड़ने का चेकर रहा है यह रहा च्छटा सा यह देखिए कर देखिए आप लोग कर दोड़ने का कोशिस में है मारने के लिए नहीं बस हाथ मच्छोने के लिए तो देखिए आप लोग अब देखिए कितना पकड़ना रहा तो जड़ा दिर मुनी जबोर जीता तुरां मुनी लागा कारी गिरी अरे यह रहा हम अच्छी सा लेकिन पानी यहां तो बांध है लेकिन रुखने का नाम नहीं ले रहा है अब इस पानी को कैसे रोका जाए चलते है बांगने के बावजिय जी और मुनी लाल यहां पर लेगल है अब बड़ा तलाब देखा जोते पानी जो आस्टार्टिंग में दिखाए वही था यहां मात्या ते इसमें जोड़ते हो गया है और इधर भी देखियो मचली का भरमार पानी तला गंदा होके अब मुनी लाल अपना कारीगर में लग गया है मचली पकड़ने का इधर जा लाड़ दिया है और यह देखिए अन्न गुम्सेन भरमार आशेल कर दिख थैस्तिक करत कंशपवर हैं तो छैसे पार के दूती तुम्सेट स्टेजि आखिए अब बुलाए रगला बुलाए रगला बुलाए रगला